तो मैं दिखाती हूँ, देखिए फाइनली मेरे पार्लर की साफ़ सफाई हो गई। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स देखिए गर्मी से बुरी हाल है। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। और इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है ना कि पूछिए मत। ये अक्टूबर का महीना चल रहा है, लेकिन फिर भी गर्मी तो मई जून की तरह पड़ रही है। गर्मी बहुत ज़्यादा है एकदम, और मेरे पार्लर में तो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। और क्योंकि चारों तरफ से ये पूरा पैक है तो इस वजह से ज़्यादा गर्मी यहाँ पे होती है। तो फ्रेंड्स अभी मैं सारा काम ख़त्म करके आई हूँ अभी पार्लर में, तो पार्लर का काम करते हैं। अभी जैसे व्रत आ गया है जीवित पुत्रिका का, तो जीवित पुत्रिका व्रत पे जैसे सब महिलाएं श्रृंगार का सामान वगैरह लेती हैं और पार्लर में भी आती हैं पार्लर का काम करवाने। तो अभी मार्केट में की हूँ चूड़ी का, तो बहुत सारा मैंने चूड़ी का कलेक्शन लिया हुआ है। तो अभी उसको सही से अरेंज करूँगी, सेट करना है, लगाना है, तो उसको सही से लगाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। अभी दो दिन से लाइट नहीं आ रही थी, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी। और एक दिन लाइट ना रहे ना तो समझिए सबका बुरा हाल हो जाता है। इन्वर्टर भी पूरी रात पंखा कूलर सब चला, लाइट जली तो एकदम वो भी लो हो गया था और इसलिए बहुत दिक्कत हो रही थी। तो अभी आज सुबह में लाइट आई है, रात में थोड़ी सी आई थी तो सब लोग जल्दी जल्दी अपना मोबाइल वोबाइल सब चार्ज किए, फिर लाइट कट गई। फिर सुबह में लाइट आई है, उसके बाद सब लोग सारा अपना इत्मीनान से सारे लोग सब काम किए हैं। लाइट के बिना तो समझिए कि पूरा घर अंधेरा अंधेरा लगता है, मोबाइल भी स्विच ऑफ, इन्वर्टर भी लो, सब लोग परेशान थे। तो अभी मैं सब काम ख़त्म करके आई हूँ पार्लर में, तो अभी मैं चूड़ी अरेंज कर लेती हूँ और दिखाती हूँ। बहुत सारी चूड़ियों का कलेक्शन है। तो देखिए यहाँ पे सब मार्केट से मैं ला दी थी चूड़ियाँ और यहाँ लगाई हूँ। अब समझ में नहीं आता है कि पहले की जो पुरानी चूड़ियाँ थी तो उसको भी अभी हम सही करेंगे और उसके बाद पुरानी चूड़ियों को सही से सेट करना है, उसकी साफ़ सफाई करेंगे। क्योंकि जब अच्छे तरह से कस्टमर के सामने कोई भी सामान पेश आता है ना, तो कस्टमर भी देख करके इम्प्रेस होता है और सोचता है कि हाँ इनके पास अच्छा अच्छा कलेक्शन है और फिर लेंगे हम। तो देखिए बहुत सारी वैरायटी की चूड़ियाँ हैं, बहुत सारी। ये प्लेन सिंपल चूड़ी है जिसकी डिमांड ज़्यादा रहती है कस्टमर को। और देखिए बहुत ही सुंदर सुंदर चूड़ियाँ हैं, मैं आप लोगों को पास से दिखाती हूँ इस टाइप की चूड़ियाँ। देखिए वाला है। सबसे पहले तो ये जीवित पुत्रिका का व्रत आने वाला है, तो इसमें भी सब चीज़ नया नया चाहिए, नया चूड़ी, नई साड़ी और नया सब श्रृंगार का सामान। तो इस समय लगन तो नहीं है, लेकिन त्यौहार के वजह से पार्लर में और कॉस्मेटिक्स आइटम में भीड़ रहती है। तो अभी मैं मार्केट गई थी, तो अभी चूड़ियों का मार्केट की हूँ, तो बहुत सारी चूड़ियाँ अभी अंदर भी स्टोर करके रखी हुई। अभी सोचा कि कुछ सब में का एक एक डिज़ाइन बाहर लगा दूँगी और कुछ अंदर भी रखेंगे। जैसी साइज़ जैसी डिज़ाइन कलर सब कस्टमर का डिमांड होगा उसके हिसाब से हम अंदर से भी ला करके दिखा देंगे। तो अभी हम चूड़ियों को लगाएंगे, कुछ पुरानी चूड़ियों को हटाएंगे और उसको सब साफ करके सही से लगाएंगे। तो नई चूड़ियाँ सबसे पहले कस्टमर के नज़र में रहती है। अभी सारे कस्टमर आते थे तो बोलते थे कि अभी मार्केट नहीं हुआ है क्या, नई नई चूड़ियाँ नहीं आई हैं। तो अभी मैं बहुत सारी चूड़ियाँ लाई हूँ। अभी मैं मार्केट में ख़रीद करके रख देती हूँ और दुकान वाले भिजवा देते हैं घर पे, तो नुकसान भी बहुत होता है, बहुत सारी चूड़ियाँ टूट भी जाती हैं। और गाड़ी से आता है तो फिर तो उसमें तो टूटना वाजिब है, तो टूट भी जाता है, क्योंकि हम लोग साथ में लेकर आ नहीं सकते। पूरी दिन मार्केट होती है और शाम हो जाता है, फिर हम लोग निकल आते हैं। और फिर यहाँ पे आने के बाद घर का भी काम है, तो फिर घर का काम सब ख़त्म करके अभी पार्लर में आई हूँ। तो सोची कि सब चूड़ियों को लगा दूँ, क्योंकि दो ही दिन तीन दिन है जीवित पुत्रिका का व्रत, तो एक दिन पहले ही सारी महिलाएं सब मार्केट करती हैं। तो हर कलर हर डिज़ाइन की और हर साइज़ की चूड़ियाँ मिलेगी फ्रेंड्स। और देखिए इस समय जो जिम्मी चू वाली साड़ी चली हुई है, लेटेस्ट कलर, एकदम लाइट वेट और बहुत लाइट कलर में आ रही हैं, उन साड़ियों के लिए भी बहुत सारी चूड़ियाँ आई हुई हैं लाइट कलर में। और कस्टमर के डिमांड के हिसाब से जैसे जैसे कस्टमर सब डिमांड रखते हैं, सारी चूड़ियाँ मैंने ख़रीद ली है और सब चूड़ियों को सामने फ्रंट पे लगाऊंगी ताकि कस्टमर देखेंगे और लेंगे। तो फ्रेंड्स इस समय भीड़ का मौसम चल रहा है और इस समय और समझिए ना गर्मी से तो इतना परेशानी हो रही है ना, क्या बताएं। लग रहा है कि पंखे की हवा, कूलर की हवा लग भी नहीं रही है। और फिर उस समय काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है, दोपहर में और शाम में तो नहीं हो पाएगा। तो अभी सोची कि तुरंत आकर के पहले ये काम कर लूँ, उसके बाद ही कुछ दूसरा काम करूँगी। फिर कस्टमर का आना जाना लगेगा तो फिर लगाना मुश्किल हो जाएगा। और रात में खाली नहीं रहती हूँ कि रात में आकर के लगाऊँ, रात में घर में का काम देखना होता है। तो अभी सब बच्चे भी स्कूल चले गए हैं, नहीं तो बच्चे रहते हैं तो कुछ हेल्प हो जाती है, बाबू और रितिका सब रहते हैं तो हेल्प कर देते हैं। तो अभी अकेले ही सब मैनेज करना है, तो सोची कि पहले लगा दूं, क्योंकि नहीं लगेगा तो कस्टमर देखेंगे नहीं तो फिर लेंगे कैसे।
फ्रेंड्स, सुबह से ही इतनी तेज़ गर्मी हो रही है ना कि जब से सूर्योदय हो रहा है तभी से इतनी तेज़ धूप, इतनी तेज़ गर्मी हो रही है कि किचन में काम करना भी बहुत मुश्किल हो रहा है। लेकिन क्या करना है, करना तो ज़रूरी है। और जैसे कुछ भी काम करो तो एकदम इतनी गर्मी लग रही है कि क्या बताया जाए। तो अभी करीब एक घंटा तो लग ही जाएगा हमें सब सामान सेट करने में, क्योंकि सामान सेट रहता है तो कस्टमर को दिखाने में भी आसानी रहती है और अच्छा से दिखा लेते हैं फ्रेंड्स। तो अभी पीछे भी सब सामान फैला हुआ है, क्योंकि सुबह से शाम तक कस्टमर को दिखाने में सामान इधर उधर सब फैल जाता है, बिखर जाता है। तो शाम होते होते तो जल्दी रहती है अंदर जाने की कि अभी अंदर जाके भी सब काम करना है, तो इसलिए शाम को सामान सब समेट नहीं पाती हूँ। जब सुबह मैं आती हूँ पार्लर में, जब घर का काम ख़त्म करके, तो पहले ये सब करती हूँ, पहले झाड़ू लगाती हूँ, फिर उसके बाद साफ़ सफाई, सब सामान फैला रहता है तो उसको जगह जगह पे सेट करती हूँ, जहाँ का सामान वहाँ रखती हूँ। और उसके बाद ये देखिए अभी पार्लर का ये जो है शीशा, वो भी अभी गंदा हो गया है। अभी त्यौहार का सीज़न चल रहा है तो औरतें सब ब्लाउज सिलवा रही हैं, तो लेस गोटे का भी डिमांड है इस समय। तो फ्रेंड्स ये देखिए अभी पार्लर का मेरा शीशा जो फ्रंट है वो भी अभी गंदा हो गया है, तो उसे भी अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। लेस और गोटे के भी बहुत सारी रेंज है हमारे पास। कभी मैं अच्छी तरह से अपने पार्लर का टूर कराऊंगी, आप लोगों को मौका मिलेगा तो। आप लोग इसी तरह से सपोर्ट और अपना प्यार बनाए रखिए फ्रेंड्स। और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगर आप पहले से जुड़े हुए हैं तो लगातार मेरी वीडियो को वॉच करते रहें। और फ्रेंड्स आप लोग कमेंट भी करें कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगती है। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो, अगर देखने के लायक हो तो आप ज़रूर देखिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगती है। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। अगर नए हैं तो तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं तो आप लोगों तक पहुंचे और आप लोग हम हमें अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें फ्रेंड्स। तो अच्छी तरह से क्लीनिंग हम कर लेंगे पूरे मिरर की। और ये जो पार्लर का लुक है मेरा देखिए, ये वाला एक साइड में दो शीशा लगवाई हूँ। अभी तो एक ही चेयर है मेरे पास, फ्यूचर में अगर मेरा काम आगे बढ़ा तो मैं डबल चेयर रख लूँगी। तो इस तरह से मैं ये देखिए ये शीशा भी साफ़ हो गया अच्छी तरह से। तो अभी तो त्योहारों का सिलसिला शुरू हो गया है फ्रेंड्स। अभी जीवित्पुत्रिका बुधवार के दिन है और मंगलवार के दिन नहाए खाए है, जैसे छठ व्रत में हम लोग रखते हैं।
मैं दिखाती हूँ, देखिए फाइनली मेरी पार्लर की साफ़ सफ़ाई हो गई।
और उस तरह से फिर रखेंगे, उसके बाद करवा चौथ, फिर उसके बाद छठ पूजा, नवरात्रि, अब तो त्योहारों का क्रम लगा ही रहेगा। तो जीवित पुत्रिका आप लोगों के यहाँ कब मनाया जा रहा है? हम लोगों के यहाँ तो मंगलवार के दिन नहाए खाए और बुधवार के दिन व्रत रख, रखा जाएगा। तो ये पूरा दिन निर्जला व्रत ही रखते हैं और सुबह हम लोग पानी पीते हैं और जितना लेट करके पिएंगे उसी को तो कहते हैं कि खर जिउतिया व्रत। तो हम लोग लेट करके ही पानी पीते हैं।
की है। तो अभी यहीं पे अरेंज कर दे रहे हैं, फिर जैसे जैसे समय मिलता जाएगा वैसे वैसे हम सब सेट करते जाएंगे। अभी यहाँ पहले पूरी दुकान की साफ सफाई कर लें, क्योंकि एकदम पूरी दुकान बिखरी पड़ी हुई है।
तो फ्रेंड्स, अगर जब पूरी दुकान बिखरी बिखरी और फैली पड़ी हो ना तो कस्टमर को दिखाने में भी प्रॉब्लम होती है और समझ में नहीं आता है कि कौन सा सामान कहाँ रखा हुआ है।
जब दुकान बिखरी हो ना तो कस्टमर को सामान दिखाने में भी बहुत दिक्कत होती है, कैसे दिखाएं कैसे क्या करें।
तो जब सारा सामान सेट हो रहता है तो दिखाने में भी प्रॉब्लम नहीं होती है और इस तरह से ढूंढना पड़ता है कि कौन सामान कहाँ रखे हैं।
देखिए ये चूड़ी है।
और सब सामान अच्छी जगह पर सेट हो तो फटाफट हम कस्टमर को दिखा देते हैं और परेशानी नहीं होती है। तो अभी बहुत सारी चूड़ियों की कलेक्शन है मेरे पास, अंदर स्टोर रूम में भी बहुत चूड़ियाँ पड़ी हुई हैं और सभी में कि मैं एक एक डिज़ाइन बाहर रखी हूँ, सब डिज़ाइन सब साइज़ मिलेगी। और उसके बाद मैं अब ज़्यादा आगे तो भर नहीं सकती, इसलिए स्टोर रूम में रखती हूँ। झाड़ू वाड़ू लगा करके देखिए पूरे पार्लर की साफ़ सफाई मैं कर ली। थोड़ा सा सुकून तभी मिलता है जब साफ़ सुथरा रहता है। तो अभी देखिए पूरी तरह से मैं पार्लर साफ़ कर ली हूँ, सब सामान अच्छी तरह से सेट कर लिया है, झाड़ू भी लगा ली और सब सामान भी रख ली, चूड़ियों को भी अरेंज कर लिया। तो देखिए इसमें से कोई चूड़ी आपको अच्छी लगी। चूड़ियों की तो बहुत सारी कलेक्शन है, जैसे कस्टमर का डिमांड रहता है उसके हिसाब से रखना पड़ता है फ्रेंड्स। तो ये रही मेरी पार्लर की चूड़ियाँ और सब सामान कॉस्मेटिक आइटम में पूरा एक्स वाई जेड मैं रखती हूँ और पार्लर भी चलाती हूँ फ्रेंड्स। तो ये है लुक, तो पूरी साफ़ सफाई हो गई है। तो अब जा कर के थोड़ा सा रिलैक्स हुआ है कि मेरा काम ख़त्म हुआ अब जा कर के और सब सामान सेट हुआ।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा पार्लर का व्यू और मेरा पार्लर कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय।